Let's start a new topic, citizenship. Citizenship समझने से पहले हम समझ लेते हैं कि हर कंट्री में दो काइंड के पीपल स्टे करते हैं, दो काइंड के पीपल रहते हैं। एक पीपल जिनको कंट्री सिटीजन्स का नाम देती है, एक पीपल जिनको कंट्री एलियंस का नाम देती है। सिटीजन्स कौन होते हैं? सिटीजन्स वो पीपल होंगे कंट्री के जो all the civil and political rights enjoy करते हैं। सारे सिविल राइट्स होंगे इनको एंड पॉलिटिकल राइट्स होंगे, यानी कि जो सोसाइटी में राइट्स एक पर्सन को दिए जाने चाहिए वो सारे राइट्स होंगे इनमें, इनके पास, और सारे के सारे पॉलिटिकल राइट्स होंगे। पॉलिटिकल राइट्स का मतलब आप समझ पा रहे हैं, इलेक्शन कंटेस्ट कर सकते हैं, वोट डाल सकते हैं, ये इनके पास पॉलिटिकल राइट्स होंगे। बात क्लियर? एलियंस के पास नॉट ऑल पॉलिटिकल राइट्स, ना तो सारे पॉलिटिकल राइट्स होते हैं और ना ही सारे सिविल राइट्स होते हैं। तो ये बात क्लियर रखनी है आपको। एलियंस भी दो टाइप के होते हैं। एलियंस हो सकते हैं फ्रेंडली एलियंस, एलियंस हो सकते हैं एनिमी एलियंस। फ्रेंडली एलियंस किन्हें कहा जाएगा? उस कंट्री के सिटीजन्स को कहा जाएगा जिसके साथ इंडिया के कॉर्डियल रिलेशंस हैं, अच्छे रिलेशंस हैं इंडिया के साथ। और एनिमी एलियंस किन्हें कहा जाएगा? उन कंट्री के सिटीजन्स को कहा जाएगा जिसके इंडिया के साथ कॉर्डियल रिलेशंस नहीं है, बल्कि एनिमी रिलेशंस हैं। कुछ ना कुछ वॉर कंडीशन लगी रहती है या फिर कोई ना कोई एनिमिटी है। बात क्लियर? एनिमिटी है। तो हम एनिमी सिटीजन्स, एनिमी एलियंस उनको बोल रहे हैं, उन कंट्री के सिटीजन्स को बोल रहे हैं जिन कंट्री के साथ इंडिया की अच्छी रिलेशंस नहीं है, कॉर्डियल रिलेशंस नहीं है, एनिमिटी है। बात क्लियर? अब Citizenship आपको पता लग गया होगा क्या है। सिटीजनशिप्स, कुछ सिटीजनशिप्स क्या है? Citizenship एक कंडीशन है जिसमें सिटीजन्स को सारे सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स दिए जाते हैं। तो Citizenship क्या है? All the political and civil rights to the citizens mean citizenship. बात क्लियर? ओके। Citizenship से regarding provisions part second of Indian Constitution में दिए गए हैं। आर्टिकल 5 से लेकर आर्टिकल 11 तक सारे प्रोविजंस जो, जो भी दे रखे हैं, जितने भी आर्टिकल्स दे रखे हैं वो Citizenship से रिलेटेड है। ओके, Citizenship से रिलेटेड आर्टिकल्स में हमें एक आर्टिकल मेनली समझना है जो कि है आर्टिकल 11। आर्टिकल 11 जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बाकी आर्टिकल्स को हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस हम इसके प्रोविजंस पढ़ लेंगे। ओके, तो Citizenship पढ़ने से पहले हम समझ लेते हैं, Citizenship का एक आर्टिकल समझने से पहले, प्रोविजन समझने, समझने से पहले हम समझ लेते हैं कि Citizenship की इंपॉर्टेंस क्या होती है। ओके, तो Citizenship क्यों इम्पोर्टेंट है एक सिटीजन के लिए, यानी कि राइट्स जो सिटीजन को दिए जाते हैं क्यों इम्पोर्टेंट है एक सिटीजन के लिए, देखते हैं। देखिए, Citizenship की वजह से Citizenship जो है वो डिटरमाइन करती है कि एक पर्सन के पास सारे के सारे यानी कि full political and civil rights हों। Citizenship ही डिटरमाइन करती है पॉलिटिकल एंड सिविल राइट्स हों। ओके, यानी कि जो भी person citizen of a country है और उसके पास अगर Citizenship है तो वो उसके पास सारे पॉलिटिकल एंड सिविल राइट्स होंगे ही। ओके, वो इलेक्शन कंटेस्ट कर सकता है, इलेक्शन अगर कभी भी होंगे तो इलेक्शन कंटेस्ट कर सकता है, वोट डाल सकता है, यानी कि इलेक्शन में तो पार्टिसिपेट कर ही सकता है, इसके अलावा वोट भी डाल सकता है। वोट डालने का भी इसके पास राइट होगा, सिटीजन के पास ही हो सकता है। और आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, 19, 29, 30, these all articles are especially or you can say exclusively give rights to citizen of India. These fundamental rights, these are, uh, actually these are fundamental rights, articles related to fundamental rights. So these all fundamental rights are exclusively given to citizen of India. They are not to all the people of India. Okay. तो Citizenship की ये भी इम्पोर्टेंट है कि कुछ इम्पोर्टेंट प्रोविजंस जो हैं वो सिर्फ, कुछ इम्पोर्टेंट राइट्स जो हैं वो सिर्फ सिटीजन्स को दिए गए हैं। बात क्लियर? सिटीजन्स के पास वोट डालने का राइट है, सिटीजन के पास इलेक्शन कंटेस्ट करने का राइट है, या फिर पब्लिक ऑफिसेस को ऑब्टेन करने का राइट्स है, उसको होल्ड करने का राइट्स है। प्रेसिडेंट कौन बन सकता है? सिटीजन ऑफ इंडिया बन सकता है। वाइस, वाइस प्रेसिडेंट कौन बन सकता है या प्राइम मिनिस्टर कौन बन सकता है? सिर्फ सिटीजन ऑफ इंडिया बन सकता है। तो इससे ये Citizenship की इंपॉर्टेंस हो गई। ओके, आर्टिकल 11, आर्टिकल 11 हमें क्या बताता है? आर्टिकल 11 बताता है कि Citizenship, Citizenship से रिलेटेड, Citizenship से रिलेटेड जो भी प्रोविजंस होंगे, यानी कि Citizenship एक्विजिशन से कोई प्रोविजन हो रिलेटेड, या फिर Citizenship की टर्मिनेशन से रिलेटेड कोई प्रोविजन हो, या Citizenship कैसे मिलेगी इसके प्रोसीजर से रिलेटेड कोई भी प्रोविजन हो, तो इसे बनाने का राइट सिर्फ पार्लियामेंट को है।
Parliament has the right to make provisions related to acquisition of citizenship, termination of citizenship और प्रोसीजर ऑफ Citizenship. बात क्लियर? हमें यही article exam point of view से याद रखना है, आर्टिकल 11। बात क्लियर? ओके। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा, क्या Citizenship अदर कंट्री का सिटीजन भी ऑब्टेन कर सकता है? इंडियन Citizenship क्या अदर कंट्री का सिटीजन ऑब्टेन कर सकता है? यस, कर सकता है। क्या Citizenship जो है एक्वायर करने के लिए कोई कंडीशंस भी होती हैं? यस, बिल्कुल होती हैं। तो कंडीशंस देख लेते हैं। एक तो Citizenship, एक तो Citizenship मिलती है बाय बर्थ। बाय बर्थ का मीनिंग क्या है? क्योंकि मेरा जन्म भारत में हुआ इसलिए मैं भारत का सिटीजन हो गया। लेकिन ऐसा कब हुआ करता था? ऐसा हुआ करता था 1987 से पहले, यानी कि 1987 से पहले अगर कोई भी पर्सन इंडिया में जन्म लेता है, if a person, if any person was born in India before 1987, then because he took birth before 1987 in India, therefore he is, he or she is citizen of India. बात क्लियर? तो यहाँ पर कौन सा प्रिंसिपल हो रहा है? लॉ बाय बर्थ प्रिंसिपल को यहाँ पर फॉलो किया जा रहा है। Law by birth, law of, uh, birth कहेंगे यहाँ पर, लॉ ऑफ बर्थ का प्रिंसिपल फॉलो किया जा रहा है, क्योंकि आपका जन्म इंडिया में हुआ इसलिए आप इंडिया के सिटीजन्स हो गए। लेकिन आफ्टर 1987 अगर आपका जन्म होता है तो प्रिंसिपल, तो कंडीशन चेंज हो जाती है। बाय बर्थ आपको Citizenship तभी मिलेगी जब बोथ ऑफ द पेरेंट्स, दोनों पेरेंट्स सिटीजन ऑफ इंडिया थे, तभी ऐसा पॉसिबल है कि तब आपको सिटीजन, आपको Citizenship मिल जाए। अगर बोथ दी पेरेंट्स, अगर दोनों पेरेंट्स जो हैं वो इंडिया के सिटीजन्स नहीं हैं, सिटीजन्स ऑफ इंडिया नहीं है, तो आपको Citizenship नहीं मिल सकती। दूसरी कंडीशन, अगर एक पेरेंट जो है, वन पेरेंट अगर जो है वो सिटीजन ऑफ इंडिया है और अदर जो है वो इलीगल इमिग्रेंट है, यानी कि इलीगल तरीके से दूसरे देश से आया हुआ एक पर्सन है। दूसरा कौन है? इलीगल इमिग्रेंट।
इस केस में भी एक पर्सन को Citizenship नहीं मिल सकती, बाय बर्थ Citizenship नहीं मिल सकती। तो Citizenship इस केस में मिलेगी, इस केस में नहीं मिलेगी। बोथ सिटीजन्स अगर इंडियन, अगर बोथ द पेरेंट्स अगर इंडियन सिटीजन्स हैं तो, अ, जो पर्सन जन्म लेगा, जो बच्चा जन्म लेगा चाइल्ड, तो उसे Citizenship बाय बर्थ मिल जाएगी। अगर एक पेरेंट सिटीजन, अ, मतलब कि लीगल सिटी, लीगल सिटीजन है, दूसरा इलीगल इमिग्रेंट है, तो इस केस में उस चाइल्ड को Citizenship ऑफ इंडिया नहीं मिलेगी। बात क्लियर। सेकंड वे जो होता है एक्विजिशन का वो होता है by descent. By descent, by descent का मतलब क्या है? बाय डिसेंट का मतलब है लॉ ऑफ ब्लड बोल सकते हैं इसे, लॉ ऑफ द ब्लड। देखिए अगर फर्स्ट केस की मैं बात करूं तो फर्स्ट केस में Citizenship आपको इसलिए मिल रही थी क्योंकि आप इंडिया की धरती पर जन्म ले रहे हैं। ओके, एटी, 1987 से पहले तो यही था। फिर बाद में एक कंडीशन अप्लाई कर दी गई कि दोनों पैरासिट पेरेंट जो हैं वो सिटीजन्स होने चाहिए, और तब अगर जन्म लेता है एक, एक चाइल्ड इंडियन सॉइल पर तो उसे, अ, Citizenship मिल जाएगी। फिर बाद, अ, एक और कंडीशन बना दी गई कि हाँ अगर वन पेरेंट जो है वो सिटीजन है और दूसरा अगर इलीगल इमिग्रेंट नहीं है तब भी Citizenship मिल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, लेकिन ये क्या कहता है, बाय डिसेंट आपने इंडिया की धरती पर जन्म नहीं लिया मान लेते हैं। ओके, यानी कि a person who does not, who is not born on the soil of India, India की मिट्टी पे उसने कोई जन्म नहीं लिया। ओके, दूसरे लेकिन जो पेरेंट्स थे वो सिटीजन्स ऑफ इंडिया थे, आइदर ऑफ द पेरेंट्स कह सकते हैं, या दोनों में से एक पेरेंट्स या दोनों पेरेंट्स क्या थे, सिटीजन्स ऑफ इंडिया थे। लेकिन जन्म कहाँ हुआ, आउटसाइड इंडिया हुआ, जो बर्थ हुआ है वो आउटसाइड इंडिया हुआ है। तो आपको ध्यान रखना है इंडिया में नहीं हुआ, बट पेरेंट्स क्या है, पेरेंट्स सिटीजन्स ऑफ इंडिया है, either of the parent citizen of India है या दोनों सिटीजन्स ऑफ इंडिया है। इस केस में क्या होगा, इस केस में चाइल्ड को Citizenship मिल जाएगी। कैसे मिलेगी, लॉ ऑफ ब्लड के जरिए मिलेगी। ओके, इस केस में एक स्पेशल प्रोविजन है। वैसे इंडिया जो है, Indian Constitution dual Citizenship को स्ट्रिक्टली प्रोहिबिट करता है, डुअल Citizenship पॉसिबल नहीं है। लेकिन इस स्पेशल केस में Indian Constitution ये परमिशन देता है कि डुअल Citizenship हो सकती है। ठीक है, लेकिन जैसे ही वो चाइल्ड मैच्योर हो जाएगा उसे ये डिसाइड, उसे ये डिक्लेयर करना पड़ेगा कि वो इंडिया का सिटीजन रहना चाहता है या नहीं। अगर वो डिक्लेयर नहीं करता है तो उसकी जो Citizenship है वो गवर्नमेंट ऑटोमेटिकली टर्मिनेट कर देगी। बात क्लियर। बर्थ से पहले, मतलब कि बर्थ के मतलब जब वो मैच्योर हो जाएगा उसके बाद उसे अनाउंसमेंट करना ये पक्का है, अगर नहीं करेगा तो उसकी Citizenship टर्मिनेट कर दी जाएगी।
नेक्स्ट देखते हैं, थर्ड जो वे है Citizenship ऑब्टेन करने का वो है बाय रजिस्ट्रेशन, यानी कि by registering yourself as citizen of India you can become citizen of India. इसका मीनिंग क्या है? एक पर्सन जो है वो अगर दूसरे पर्सन से मैरी कर लेता है, मैरिज कर ली, अब उसके बाद जिस पर्सन ने दूसरे पर्सन से मैरिज करी वो पर्सन इंडियन सिटीजन था, लेकिन other person was not an Indian citizen. लेकिन मैरिज के केस में अगर जो वो नॉन सिटीजन्स ऑफ इंडिया है वो रजिस्टर्ड करा देता है इंडियन गवर्नमेंट को कि, अ, हाँ मैं स-, अ, इंडियन का सिटीजन्स बनना चाहता हूँ, तो बाय रजिस्ट्रेशन क्या हो जाएगा, उसको सिटीजन्स ऑफ इंडिया बना दिया जाएगा। बात क्लियर। एक और भी वे है बाय नेचुरलाइजेशन। नेचुरलाइजेशन क्या तरीका है? नेचुरलाइजेशन का मतलब है एक पर्सन अगर इंडिया का सिटीजन बनना चाहता है, ओके, सिटीजन बनने के लिए उसको कुछ सर्टेन कंडीशंस को फुलफिल करना है और बाय वे ऑफ नेचुरलाइजेशन उसको इंडियन सिटीजन्स बना दिया जाएगा। ओके, ये कैसे बनाया जाता है, इसकी क्या कंडीशंस हैं, ये देख लेते हैं। ओके, let's see. मान लेते हैं एक पर्सन ए है, वो सिटीजन्स ऑफ इंडिया बनना चाहता है, सिटीजन ऑफ इंडिया बनना चाहता है। ओके, तो ये बन सकता है, बस कंडीशन क्या है, ये अदर कंट्री की जो Citizenship है उसको क्या कर देगा, उसको रिनाउंस कर देगा, उसको त्याग देगा। Citizenship छोड़नी पड़ेगी इसे अदर कंट्री की, अदरवाइज वो इंडियन सिटीजन नहीं बन सकता। कब छोड़ेगा वो इंडियन सिटीजन अदर कंट्री की Citizenship? जब उसको अप्रूवल मिल जाएगा, ठीक है आपको इंडियन Citizenship मिल सकती है। ऐसा नहीं है कि दूसरे देश की उसने Citizenship छोड़ दी पहले, फिर वो इंडिया में अप्लाई करेगा, तब उसे बताया जाएगा कि आप सिटीजन बन सकते हैं इंडिया के या फिर नहीं बन सकते हैं। ठीक है, दूसरी बात, वही पर्सन इंडिया का सिटीजन बन सकता है जिस कंट्री, जो कंट्री इंडियन सिटीजन्स को उस देश की, उस कंट्री की Citizenship लेने की परमिशन देते हैं। यानी कि मान लेते हैं कोई कंट्री है जो कि ये कहती है कि Indian people can not become citizens of that country. Okay, तो इंडियंस अगर उस कंट्री के सिटीजन्स नहीं बन सकते तो इंडिया भी उस कंट्री के पर्सन्स को सिटीजन्स बनने के लिए परमिशन नहीं देगी। इंडियन सिटीजन्स को परमिशन होनी चाहिए पहली बात कि वो उस कंट्री की Citizenship ऑब्टेन कर सकें। मेरे ख्याल से ये बात भी क्लियर है। और कौन-कौन सी कंडीशन है? एक कंडीशन है कि वो पर्सन जो है जो इंडिया का सिटीजन बनना चाहता है उसको स्केड्यूल 8 शेड्यूल 8 में लिखी गई जो भी लैंग्वेजेस हैं उनमें से कम से कम एक लैंग्वेज में क्या होनी चाहिए, उसमें एक्सपर्टीज ऑब्टेन होनी चाहिए, यानी कि उसको वो सही तरीके से लैंग्वेज आती है, वो उसे पढ़ सकता है, लिख सकता है, समझ सकता है, उसका ग्रामर समझ सकता है। बात क्लियर? ओके। तीसरी बात, चौथी बात सॉरी, वो पर्सन ये डिसाइड कर ले, उसने डिसाइड कर लिया हो, ये क्या डिसाइड कर लिया हो कि वो इंडिया में ही रहेगा। उसकी इंटेंशन क्या होनी चाहिए, टू लिव इन इंडिया, कि वो Citizenship ऑब्टेन करने के बाद इंडिया में रहेगा। ये बात भी क्लियर। उसकी इच्छा, उसकी इंटेंशन इंडिया में रहने की होनी चाहिए। ये सारी जो कंडीशंस हैं इनको वेव ऑफ करा जा सकता है, इनको हटाया जा सकता है अगर वो पर्सन इंडिया का सिटीजन बनना चाहता है जिसने कुछ पब्लिक डोमेन में अच्छा काम कर रखा हो, ठीक है, पब्लिक के लिए उसने कोई अच्छी रिसर्च कर रखी है, कोई इन्वेंशन कर रखी है, या फिर कोई स्पेशल पर्सनैलिटी है, तो वो क्या बन सकता है, वो इंडिया का सिटीजन बन सकता है बिना इन कंडीशंस को फुलफिल करे। बात क्लियर? तो ये था by way of naturalisation a person can become citizen of India. एक पांचवा तरीका क्या है बनने का, बाय इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी। देखिए, अगर इंडिया कोई टेरिटरी को ऑक्यूपाई कर लेता है, इनकॉर्पोरेट कर लेता है, इनकॉर्पोरेट कर लेता है अपने हिस्से, मतलब कि अपनी टेरिटरी में मिला लेता है, उस टाइम पर अगर उस पर्टिकुलर रीजन में कुछ पर्सन्स थे, कुछ पर्सन्स रहते थे, तो वो पर्सन अपने आप ही क्या बन जाएँगे, वो पर्सन अपने आप ही सिटीजन्स ऑफ इंडिया बन जाएँगे, उनको Citizenship अलॉट कर दी जाएगी। तो ये भी एक तरीका है Citizenship ऑब्टेन करने का, ठीक है। आगे देखते हैं, क्या Citizenship लॉस भी हो सकती है? Yes, citizenship can be lost. Loss of citizenship के लिए क्या कंडीशन है? एक तो है वॉलंटरी कोई पर्सन रिनाउंस कर देता है, यानी कि बाय रिनंशिएशन। रिनंशिएशन एक तरीका है। एक पर्सन अगर अपनी इच्छा से ये कह देता है कि मैं इंडिया का सिटीजन नहीं बनना चाहता, बने रहना चाहता, तो उसकी Citizenship टर्मिनेट हो जाएगी। दूसरा क्या है, बाय टर्मिनेशन, अगर लॉ उसकी Citizenship को टर्मिनेट कर दे, ठीक है, जैसे एक पर्सन दूसरी कंट्री की Citizenship ऑब्टेन कर लेता है, तो लॉ क्या करेगा, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है dual citizenship is not allowed, ठीक है। सिंगल Citizenship का प्रोसीजर यहाँ पर प्रिंसिपल फॉलो होता है। लेकिन दूसरे अदर पर्सन ने क्या करा, उसने दूसरी कंट्री की Citizenship ऑब्टेन कर ली, तो इंडिया क्या करेगा, इंडिया, इंडिया क्या करेगा, इंडियन पार्लियामेंट जो है दूसरे उस पर्सन की जो Citizenship है उसको ऑटोमेटिकली कैंसिल कर देगी, टर्मिनेट कर देगी। तीसरा वे क्या है, बाय डेप्रीवेशन। एक पर्सन को डिप्राइव करा जा सकता है फ्रॉम Citizenship. कैसे? अगर वो किसी इलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहता है, अगर वो कोई ऐसी एक्टिविटी कर रहा है जिसकी इलीगल एक्टिविटी, जैसे वो, अ, ट्रेटरी कर रहा है, मतलब ट्रीजन कर रहा है, इंडियन गवर्नमेंट को साथ धोखा कर रहा है, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, उसकी जो Citizenship है उसको टर्मिनेट किया जा सकता है। बात क्लियर? तो ये वेज ऑफ टर्मिनेशन या lose of, sorry, lose of Citizenship के ये तीन तरीके हैं। तो हमने क्या-क्या देख लिया, Citizenship कैसे ऑब्टेन की जा सकती है, एक्विजिशन कैसे हो सकती है, उसका टर्मिनेशन कैसे हो सकता है, Citizenship की इंपॉर्टेंस क्या है। ये तीन टॉपिक हमने देखे। इंपॉर्टेंस में हमने देखा Citizenship जिस पर्सन के पास होगी उसके पास सारे पॉलिटिकल राइट्स होंगे, सारे सिविल राइट्स होंगे, ठीक है। Fundamental Rights में भी कुछ स्पेशल राइट्स, Fundamental Rights सिर्फ उसी के पास होंगे, जैसे मैंने बताया आर्टिकल 15 यानी कि राइट अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन, 16 इक्वालिटी का राइट होगा, freedom of movement, speech and expression, और कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स जो है आर्टिकल 29 और 30 में जो दे रखे हैं, माइनॉरिटी को जो राइट्स दे रखे हैं स्पेशल, ये सारे राइट्स किसको मिलते हैं, सिर्फ सिटीजन्स को मिलते हैं, हमने इंपॉर्टेंस में देखा। उसी के पास वोटिंग राइट होगा सिटीजन के पास, नॉन सिटीजन के पास, एलियन के पास वोटिंग राइट नहीं होता, ओके। और पब्लिक इस पब्लिक ऑफिसेस होल्ड करने का राइट भी किसके पास होगा, सिटीजन्स ऑफ इंडिया के पास होगा। हमने इंपॉर्टेंस में देख लिया। एक्विजिशन में पाँच तरीके देखे, बाय रजिस्ट्रेशन, पहले तो बाय बर्थ देखा हमने, by birth, by registration, by descent, या फिर हमने देखा बाय नेचुरलाइजेशन, बाय नेचुरलाइजेशन, और एक लास्ट तरीका हमने देखा इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी के जरिए, बाय इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी, अगर टेरिटरी इनकॉर्पोरेट कर ली जाती है। उसके बाद टर्मिनेशन में हमने तीन तरीके देख लिए, या तो वॉलेंट्री टर्मिनेट कर सकते हैं, या फिर गवर्नमेंट जो है वो, पार्लियामेंट जो है, स्टेट क्या कर सकता है, वो स्टेट आपको टर्मिनेट कर सकता है आपकी Citizenship. और एक थर्ड तरीका डेप्रीवेशन, डिप्राइव करा जा सकता है आपको, किसकी वजह से, आपके इलीगल या फिर ट्रीजनसम एक्टिविटीज़ की वजह से, कि आप धोखा कर रहे हैं, देश के साथ गद्दारी कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें बस हमें इतना ही सीखना था। Thank you.